नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ने ड्रोन के import के ऊपर बैन लगा दिया है। अब दो चीजें समझने वाली, क्या भारत में अब ड्रोन नहीं उड़ेगा क्या? ऐसा नहीं है, ड्रोन उड़ेगा लेकिन आप मंगवा नहीं सकते बाहर से। तो क्या अब ड्रोन खत्म हो जाएंगे? तो खैर, इन सब चीजों की तो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। साथ ही साथ ड्रोन शक्ति योजना क्या है, क्यों भारत सरकार ने ऐसा कदम उठाया, और ऐसा लग रहा है कि इंडियन गवर्नमेंट फुल बैटिंग के मूड में है, बैन के ऊपर बैन लगाए जा रहे हैं। जैसे 54 ऐप्स, चाइनीज ऐप जो है वो बैन कर दी, उससे पहले 2020 के अंदर चाइनीज ऐप्स को बैन किया गया था। तो ये सब चीज़ें करना कहीं ना कहीं भारत के ही आईटी सेक्टर को या भारत की मार्केट को आगे बढ़ाने के लिए ही चीज़ें की जा रही हैं, AtmanirbharBharat बनाने के लिए ही ये चीज़ें की जा रही हैं। खैर, ये सब चीज़ें कैसे फायदेमंद होंगी, इन सब चीज़ों की बातें जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिल जाएगा, तो वहां से आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको केवल ये सुनना है, आराम से बैठ के आराम से इसे सुनिए, मतलब दिमाग को शांत मत कर लीजिए ऐसे कि भाई आप सोने ही लग जाओ। आप आराम से ध्यान रखिए इस चीज़ के ऊपर और लिखने की टेंशन मत छोड़िए, मतलब छोड़ दीजिए, वो मेरे ऊपर है, मैंने आपको लिखा लिखा है, प्रोवाइड करवाना ही है। खैर, अभी बात करें recently Directorate General of Foreign Trade जो अधीन आते हैं Ministry of Commerce and Industry के, उन्होंने बैन कर दिया है import ऑफ foreign drones के ऊपर। तो ये कदम क्यों उठाया गया कि 2022 में जो केंद्रीय बजट, मतलब ये बजट लाया गया था, उसके अंदर सेवा के रूप में ड्रोन को उपयोग करने के लिए एक सुविधा हेतु ड्रोन शक्ति योजना के ऊपर, मतलब कि यहाँ पर एक ड्रोन शक्ति योजना का प्रस्ताव लाया गया था और इस प्रस्ताव के हेतु जो है ये कदम उठाया गया कि अब जो है बाहर से ड्रोन नहीं मंगाए जाएंगे। हाँ, पूरा ड्रोन नहीं मंगा सकते, लेकिन उसके कंपोनेंट जो हैं वो आप मंगवा सकते हो। तो इन चीज़ों के लिए मतलब छूट दी गई और कोई भी इसके लिए आपको अनुमोदन यानी आवश्यकता नहीं है कोई परमिशन की, अप्रूवल की। क्लियर? यहाँ पे रक्षा और सुरक्षा उद्देश्यों के लिए भाई ड्रोन को अगर बाहर से मंगवाना है तो बेशक मंगवा सकते हैं, DGFT से अप्रूवल लेना पड़ेगा। और ये जो कदम है वो कहीं ना कहीं make in india drone को बढ़ावा देने के लिए कि अब भारत के अंदर ही ड्रोन बने, बनेगा। जैसे कि हम डिफेंस के सेक्टर के अंदर भारत के अंदर ही हथियार बनवा रहे हैं, तो काफी चीज है कि अब हम दूसरे देश के ऊपर डिपेंड क्यों रहें, क्यों ना हम हमारे देश के अंदर हथियारों को ही बनाएं और दूसरे देशों को भेजें। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मेक इन इंडिया के तहत भी ड्रोन को बाहर के देशों से ड्रोन मंगवाना, उसके ऊपर प्रतिबंध लगाना, भारत में ही ड्रोन को बढ़ावा देना है कि यहाँ पर अब सेक्टर निकल के आए जो ड्रोन बनाएं, यहाँ पर इनकी स्किलिंग के ऊपर काम किया जाए। तो ड्रोन नियम को एक बार समझ लीजिए कि भारत सरकार ने ड्रोन को बढ़ावा देने के लिए क्या-क्या कदम उठाए हैं। जैसे 2021 में कुछ नियम लाए गए थे, बताया गया था कि लिबरलाइज किया जाएगा ड्रोन के नियमों को, छूट दी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल कि पहले जो थे ड्रोन को उड़ाने के लिए आपको 25 टाइप की एप्लीकेशंस की आवश्यकता या फिर अप्रूवल की आवश्यकता होती थी, उस 25 टाइप्स को घटाकर 5 कर दिया गया है।
फीस जो थी वो बहत्तर टाइप की देना पड़ती थी, 72 टाइप की आपको शुल्क लगता था, उसको घटाकर चार कर दिया गया है, यानी लिबरलाइज किया जा रहा है ड्रोन के यूजेस को। साथ ही साथ ग्रीन जोन में आप ड्रोन उड़ा सकते हैं, आपके पास नैनो ड्रोन है, गैर व्यापारिक यानी नॉन कॉमर्शियल ड्रोन है, आप उसका उपयोग कर सकते हैं, उसके लिए आपको कोई भी पायलट लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा 500 किलोग्राम तक के पेलोड की अनुमति दी गई है ताकि ड्रोन को मानव रहित उड़ान वाली टैक्सियों के रूप में उसका इस्तेमाल किया जा सके। और इसके अलावा ड्रोन का संचालन करने वाली जो बाहर की जो कंपनियां हैं, जो ओनरशिप है, उनको भी अनुमति दी गई है, यानी काफ़ी ज़्यादा लिबरलाइज कदम उठाए गए हैं ड्रोन के लिए भारत सरकार द्वारा। खैर, अब बात करें कि ड्रोन के लिए एक पीएलआई योजना चलाई जा रही है, तो पहले पीएलआई योजना है, ये क्या होती है इसको समझ लीजिए। पीएलआई योजना यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, यानी भारत सरकार किसी चीज को अगर बढ़ावा देना चाहती है तो उस चीज को इस पीएलआई स्कीम के अंदर डाल दी जाती है। फॉर एग्जांपल, अभी आपको पता है कि फोर्ड कंपनी जो भारत छोड़कर चली गई थी, अब उसको वापस लाया जा रहा है, वो इसी स्कीम के तहत लाया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें बदल गई हैं, बदल इसलिए गई हैं कि अब वो यहाँ पर आके कोई पेट्रोल या डीजल वाली गाड़ी नहीं बनानी, आपको इलेक्ट्रिकल गाड़ी बनानी है, तो पीएलआई स्कीम इस तरीके में आती है। साथ ही साथ अभी सेमीकंडक्टर की जैसे कमी है भारत के अंदर, सेमीकंडक्टर को बढ़ावा देने के लिए सेमीकंडक्टर को पीएलआई स्कीम के अंदर डाल दिया गया, यानी इंसेंटिवाइज किया जाएगा, उत्साहित किया जाएगा भारत सरकार की तरफ से, भाई आप टैक्स मत दीजिए, आपको इस चीज में छूट दे दी जाएगी। तो ये सब चीजें जो है वो पीएलआई स्कीम के अंदर आती हैं। अब ड्रोन को भी इस पीएलआई स्कीम के अंदर डाल दिया गया है। अब पीएलआई स्कीम में डालने से 120 करोड़ रुपए जो है इसके लिए एलोकेट किए गए हैं, ताकि तीन सालों के लिए, तीन सालों के लिए 120 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं ताकि इस ड्रोन को बढ़ावा दे सके। और इस पीएलआई से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई जा रही हैं कि एक इवोल्यूशनरी, एक रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है ड्रोन, इसका सही से यूज़ किया जाएगा। अब 2021 में, सितंबर 2021 में डीजीसीआई ने एक लॉन्च किया था, इंटरेक्टिव एयर स्पेस मैप लॉन्च किया था। अब ये क्या था, देखिए आपके पास ड्रोन है, आप उड़ाने बैठ गए, आपको यही नहीं पता कि उस एरिया में उड़ाना चाहिए नहीं उड़ाना चाहिए, आपको पता कैसे चलेगा। वो यही था, ये हेल्प किया गया था इंटरेक्टिव एयर स्पेस मैप जो था, इसीलिए था कि आपको ये पता लगा सके कि भाई यहाँ पर ग्रीन जोन है, आप यहाँ पर ड्रोन उड़ा सकते हो, आपको यहाँ पर कोई मना नहीं करेगा। साथ ही साथ आपको अगर कहीं पर ऐसी रेस्ट्रिक्टेड जगह पे उड़ाना है तो वहां पर आपको कुछ चीज़ों की जरूरत है, तो ये सब चीज़ें वो ये मैप बताने के लिए ही लॉन्च किया गया था 2021 सितंबर 2021 में डीजीसीए के द्वारा। क्लियर। साथ ही साथ भारत सरकार ने एक स्कीम चला रखी है 2020 अप्रैल 2020 में शुरू की थी, स्वामित्व यानी ग्रामीण क्षेत्रों में सुधारित प्रौद्योगिकी के साथ सर्वेक्षण और मानचित्र योजना। अब इस योजना को पूरा करने के लिए भारत सरकार ने ड्रोन को ही चुना है कि ड्रोन की सहायता से इस योजना को पूरा किया जाएगा। तो काफ़ी सारी योजनाएं जो है भारत सरकार द्वारा लॉन्च की गई हैं ताकि ड्रोन का यूजेज बढ़ सके, भारत के अंदर ही Atmanirbhar भारत बन सके ड्रोन के यूजेज के अंदर। अब बात करें कि ड्रोन शक्ति योजना क्या है। देखिए ड्रोन शक्ति योजना के तहत क्या कहा जा रहा है कि बजट के अंदर ये बात बोली गई है, प्रमोशन किया जाएगा ड्रोन का, स्टार्टअप के अंदर इसका यूज किया जाएगा कि स्टार्टअप आएंगे ड्रोन का, ड्रोन के लिए ही जो आईटीआई है वहाँ पर इसके लिए स्किल सिखाई जाएंगी जो विभिन्न अनुप्रयोगों के माध्यम से। एक देखिए drone as a service, D drone as a service D R A S, मतलब इसके तहत क्या है कि स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जाएगा। अब यहाँ पर कुछ ऐसी कंपनीज हैं जिन्हें कोई हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, पायलट प्रशिक्षण, इनके लिए इनके ऊपर कोई इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं होती, तो वो इनका यूज कर सकते हैं, मतलब उनको छूट दी गई है, आप ड्रोन का यूज कर लीजिए। और आप देखें तो ड्रोन का एक बहुत बड़े व्यापक तौर पर आप यूज कर सकते हैं भारत के अंदर, इतना ज्यादा एरिया है कवर करने के लिए, आप इसमें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे। अभी लगभग लगभग बोला जा रहा है लगभग 30 साल लाख के करीब जो है इसमें एम्प्लॉयमेंट मिलने वाला है। अभी आपके आपके सामने इन चीज़ों को मैं लेके आने वाला हूँ। खैर, हम ड्रोन का यूज़ कहाँ कर सकते हैं? देखिए फोटोग्राफी के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर, माइनिंग, टेलीकॉम, इंश्योरेंस, टेलीकॉम टेलीकॉम के अंदर, oil and gas, construction, transport, disaster management, इतनी ज़्यादा चीज़ें जो हैं हम इस जो है ड्रोन का यूज़ कर सकते हैं। डिफेंस के अंदर हम इसका यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। मेडिकल के अंदर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अब लगभग इससे जो है वो पाँच लाख, सॉरी मुझे लगा तीस लाख था, पाँच लाख से अधिक रोजगार इससे जो है वो आ, मतलब उम्मीद की जा रही है कि इससे जनरेट हो पाएगा पाँच लाख से अधिक। साथ साथ बोला जा रहा है कि तीन सालों में, आने वाले तीन सालों में ये तीस हजार करोड़ रुपए से भी अधिक वृद्धि होगी ड्रोन सेवा के अंदर। यहाँ पर मतलब इतना इन्वेस्टमेंट आएगा, लोग इसके अंदर इतना यूज करेंगे। साथ साथ किसानों के लिए भी यहाँ पर जो है फसल का सही से मूल्यांकन करना, भूमि अभिलेखों का डिजिटलीकरण करना, कीटनाशकों का छिड़काव करना, पोषक तत्वों का छिड़काव करना, तो इसके लिए किसान ड्रोन के लिए भी इसका मतलब बढ़ावा दिया जा रहा है। क्लियर। अब ड्रोन क्या है, तो मुझे लगता है कि आप लोगों को पता होगा ड्रोन क्या होता है, आपने देखे भी होंगे शादियों के अंदर, वो आपने उड़ते हुए देखे ना ड्रोन, तो वो एक बंदा नीचे खड़ा होता है, वो रिमोट से कंट्रोल कर रहा होता है ऊपर उड़ती हुई चीज़ को, वो तो एक छोटी सी चीज़ होती है, इससे भी काफ़ी बड़े बड़े ड्रोन होते हैं। तो ये आपके सामने बिल्कुल छोटा सा लेके आया हुआ हूँ मैं, जो शादियों में उड़ाया जाता है। खैर, जो ड्रोन जो है एक मानव रहित विमान, मतलब कि इसमें अंदर कोई भी व्यक्ति नहीं बैठा होता, तो ये आम शब्दावली में सीधी साम भाषा में भी बात बोले तो मूल रूप से पहले इसका यूज़ किया जाता था सैन्य यानी मिलिट्री एरोस्पेस के उद्योग में इसका यूज़ किया जाता था। तो इसकी इतनी ज़्यादा मतलब लोगों में क्रेज हुआ कि अब हर कोई इसका यूज़ करने लगा है। आपको पता है कि लोग शादियों के अंदर इसका यूज़ करने लगे हैं। आप जो यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं तो यूट्यूब के वीडियोस के ऊपर वीडियोस में भी ड्रोन का यूज़ किया जाता है। तो बहुत सारी जगह इसका यूज़ किया जा रहा है। तो ये जो ये ड्रोन है वो छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी हर जगह यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है। और इसको एक तरीके से सेंसर के माध्यम से इसकी स्पीड का मतलब लगाया जाता है कि कितनी स्पीड है, साथ ही साथ इसके मोशन का लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग के द्वारा इसके मोशन का पता लगाया जाता है। अब ड्रोन का हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं? देखिए ड्रोन का तो कृषि के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे जो रोज़मर्रा के काम हो गए कृषि के अंदर, जैसे कि भाई वहाँ पर फसल के ऊपर खाद डालनी है, यातायात के ऊपर निगरानी करना है, बहुत ज-, मुश्किल जगह है, वहाँ पर पहुँचना है, उसका सर्वेक्षण करना है, तो क्रि-, हम इसका drone का यूज़ कर सकते हैं। हम मेडिकल हेल्थ केयर के अंदर भी इस drone का यूज़ कर सकते हैं कि भाई drone के, अ, हेल्प से हम मेडिसिन को डिलीवर कर सकते हैं बहुत जल्दी। अ, मतलब कि अगर आप सोचिए ट्रैफिक है, आपको वहाँ पर, अ, मेडि-, मतलब कि ट्रैफिक है, आप पहुँच नहीं पा रहे हो, आपको मेडिसिन लेनी थी, तो इसके जरिए drone के जरिए मेडिसिन जल्दी से जल्दी पहुँचाई जा सकती है और रिमोट एरिया के अंदर भी पहुँचाई जा सकती है। चिकित्सा के सामानों में संवेदनशील प्र-, प्रत्यारोपण अंगों की drone डिलीवरी भी सीमित आपूर्ति के बेहतर संसाधन प्रबंधन में सहायता करेगी। अब उदाहरण के लिए देखिए, सरकार ने, तेलंगाना सरकार ने मेडिसिन फ्रॉम द स्काई ये ऑलरेडी लॉन्च कर रखी है। अब सूचीबद्ध यानी इन्वे-, अ, इन्वेंट्री मैनेजमेंट के लिए जो गोदाम है वहाँ पर इन्वेंट्री को स्कैन करने के लिए drone का इस्तेमाल किया जाएगा। वे मशीनें जो सेंसर से जुड़ी हैं, तो यहाँ पर जो एंटरप्राइजेज हैं जो रियल टाइम इसको डेटा भेज पाएंगे drone की हेल्प से, तो वहाँ पर वो अपने गोदामों को सही ढंग से यूज़ कर पाएंगे, उनका प्रबंधन कर पाएंगे। सुरक्षा और निगरानी के लिए ये तो सबसे बड़ा चीज़ है कि आप देखिए सिक्योरिटी एंड सर्विलियंस के अंदर आप drone का यूज़ कर सकते हैं। आप इस, अ, drone का महत्वपूर्ण मतलब उपयोग है निगरानी, खुफिया जानकारी एकत्र करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। दूर दूर तक इसको भेजा जा सकता है आसानी से, बिना मतलब कि आप इसको रिमोट से कंट्रोल कर रहे हैं। अगर किसी की नज़र में आए तो drone मरेगा और कोई तो मरेगा नहीं यहाँ पर। खैर, उनका, अ, drone का यूज़ जो है वो रियल टाइम फुटेज के लिए, भाई अभी एट ए टाइम क्या हो रहा है। खैर आपको पता है कि यहाँ पर, अ, जो सर्विलियंस किया जाता है, अ, सिया, सियाचिन की यहाँ पर, अ, जहाँ पर डोकलाम इशू हुआ था, या फिर कहीं हम ब-, भारत चीन के ऊपर विवाद होता रहता है यहाँ पर, अ, झील के ऊपर, तो मुझे उस, अ, रोहतांग झील, शायद मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, वो अभी स्किप कर रहा हूँ। तो वहाँ पर भी हम drone की हेल्प से ही, मैंने उसके ऊपर भी इशू कवर किया था, अभी वो नाम जो है वो दिमाग से स्लिप हो गया। तो उसके ऊपर हमने कैसे पता लगाया था कि जो, अ, चीन है ब्रिज, ब्रिज बना रहा है, वो drone की हेल्प से ही हम चीज़ों को वहाँ पर निगरानी कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों से पता चल रहा है हमको। खैर हम इसका यूज़ कर सकते हैं डिजास्टर मैनेजमेंट के अंदर, भाई कहाँ पर बाढ़ आई, कहाँ पर भूकंप आया, तो वहाँ पर अगर अधिकारी से उनको, अ, सर्वेक्षण करना है कि यहाँ पर निरीक्षण करना है कि यहाँ पर कोई फंसा हुआ तो नहीं है, तो फंसे हुए कि वो खुद तो जा नहीं सकते, लेकिन हाँ drone की हेल्प से वो पता कर सकते हैं कि यहाँ पर कोई व्यक्ति वहाँ पर फंसा हुआ है, तो उसके लिए हेल्प भेज सकते हैं। तो drone का काफ़ी जगह यूज़ कर किया जा सकता है, बहुत ज़्यादा एक एरिया है, इससे काफ़ी ज़्यादा जॉब भी जनरेट होने वाली हैं। जैसे कहा कि 5 लाख जो है वो इससे जॉब हो जाएंगी इसके अंदर, इसके अंदर स्किल करना, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं अगर आप drone के बारे में अगर इसका सही ढंग से यूज़ किया जाए तो। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा, तो समझ में आया गया तो प्लीज़ लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। और इसकी पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक चैनल दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.